हेलो दोस्तों दोस्तों आपका स्वागत है फिर से एक नए वीडियो में। दोस्तों आज का जो वीडियो है वो मेरे पिछले दो वीडियो से रिलेटेड है और अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखे हैं ना तो मैं डिस्क्रिप्शन में उसके लिंक भी डाल दूंगा और ऊपर आई बटन में भी उसके लिंक डाल दूंगा। आप पहले उस वीडियो को देख लेना, दोनों वीडियो को देख लेना, उसके बाद ये वाला जो आज का वीडियो है ना ये आपको अच्छी तरह समझ में आ जाएगा, ठीक है। जो मैंने पिछले वीडियो डाले हैं ना वो Swing Trading से रिलेटेड वीडियो है और उसमें इतनी ईजी स्ट्रेटजी मैंने शेयर की है कि वो आपको बहुत अच्छी लगेगी, ठीक है। और उसके जो स्क्रिप्ट है ना, जो आसानी से जो है आपको कैसे वो Swing Trading की जो स्टॉक है वो कैसे फाइंड करने हैं, उसकी स्क्रिप्ट भी मैंने पिछले वीडियो में शेयर कर दिया है। तो आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। जो हमारे कल के स्कैनर में जो स्टॉक आए थे ना वो यहाँ पे शो हो रहे हैं, ठीक है, जो मैंने कल बाय किए थे। अब उन स्टॉक को जो है ना हमने सेल के लिए जो है इस तरह से GTT order लगा के छोड़ देना है। आराम से GTT order में जो है ऑटोमेटिकली या तो हमारा target हिट हो जाए या हमारा stop loss हिट हो जाए। तो अभी मैं आपको ना दिखाऊंगा कि कैसे GTT order लगाना है। और GTT order में कुछ कुछ मैंने स्टॉक जो है GTT order में पहले भी लगाए हुए हैं, जैसे BCL India का कल हमारे स्कैनर में आया था तो ये हमने बाय किए थे और इसका ऑलरेडी मैं लगा चुका हूँ, ठीक है। अब मैं ऑन मोबाइल का आपको लगा के दिखाता हूँ कि कैसे करना है। तो आप इसमें सबसे पहले क्या करोगे, सेल पे टिक लगा दोगे कि हमें सेल करने हैं और उसके बाद ओ सी ओ, ओ सी ओ पे टिक लगा दोगे आप। ओ सी ओ से क्या होगा, वन कैंसिल अदर, ठीक है। इसको मैं बाद में अभी समझाता हूँ कि इसका मतलब क्या है, ठीक है। उसके बाद मैं यहाँ पे stop loss और target जो है दोनों इसमें जो है फीड कर दूंगा। अब stop loss और target जो है वो मुझे कितने लगाने हैं और आपको कितना लगाना है ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। और दोस्तों अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना <clears throat> और बेल आइकन को भी दबा देना, नोटिफिकेशन ऑन हो जाएगा। मैं जो भी वीडियो डालूंगा ना आपको नोटिफिकेशन में वो आ जाएगा, ठीक है। आप आसानी से पहले देख सकते हो उसको। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले stop loss लगा दूंगा, माइनस तीन परसेंट यहाँ पे जैसे ही डालोगे ना थ्री परसेंट जो है इसमें लग जाएगा और जितना यहाँ पे भरा है ना उतना ही मैं प्राइस में भी डाल दूंगा। तो 89.4 और इसमें उससे कम ही डालना है आपको, ज़्यादा नहीं डालना, ठीक है। और उसके बाद target भी मैं इसमें जो है पाँच परसेंट का target मैं अभी इसमें लगा देता हूँ, जो ऑटोमेटिकली इसमें जो है फीड हो जाएगा। और इसका प्राइस जो है 96.77 है, ठीक है। तो अब मैं आपको बताता हूँ ओ सी ओ का मतलब क्या है। ओ सी ओ का मतलब ये है कि आपने इसमें जो है stop loss और target जो है दोनों इसमें फीड कर दिए हैं। अब जो भी आपका पहले हिट हो जाएगा, या तो आपका target आएगा पहले या आपका stop loss आएगा, ठीक है। तो अगर stop loss आ जाएगा तो ये target के ऑर्डर को ना ऑटोमेटिकली कैंसिल कर देगा, आपको देखना नहीं पड़ेगा। और अगर आपका target आ जाएगा तो ये stop loss का जो ऑर्डर ना उसको ऑटोमेटिकली जो है डिलीट कर देगा, ठीक है। दोनों में से एक ऑर्डर जो भी हिट हो जाएगा ना आपका, दूसरा ऑर्डर ये ऑटोमेटिकली उसको कैंसिल कर देगा, ठीक है। दोस्तों एक काम करते हैं, इसको ना प्रैक्टिकली अभी चेक कर लेते हैं। ऑन मोबाइल को ना हम एक काम करते हैं, target जो है छोटा लगा के देख लेते हैं कि इसमें हमारा target अभी हिट होगा या नहीं होगा।
अभी प्राइस अगर देखोगे ना आप तो इसका प्राइस जो चल रहा है वो 93.70 के आसपास चल रहा है, मतलब 94 के आसपास हम इसका target लगा के छोड़ देते हैं और अभी लाइव चेक करते हैं कि हमारा target हिट होता है और हमारा stop loss जो है ऑटोमेटिकली कैंसिल होगा या नहीं होगा, ठीक है। तो अभी ऑर्डर जो है पूरा ब्लैंक नज़र आ रहा है। ऑन मोबाइल का स्टॉक जो है अभी 93 के 93.94 के आसपास चल रहा है। तो अभी देखते हैं अगर अभी हमारा target हिट हो जाएगा ना तो यहाँ पे ऑर्डर में ऑटोमेटिकली हमारा हो जाएगा, ठीक है। चलिए चेक कर लेते हैं एक बार कि target अभी इसका जो है हिट होता है या नहीं होता। अभी इसका जो प्राइस है वो 93.88 चल रहा है ऑन मोबाइल का, तो लगभग 94.2 पे हमने इसका target लगाया। तो देखते हैं 94.2 या अगर मैं मॉडिफिकेशन करके ना 94.10 लगा दूंगा, या अगर और नीचे गिर गया तो मैं 94 पे इसका target लगा के ना जीटीटी में छोड़ दूंगा। तो चलिए देखते हैं इसका target अभी आएगा या नहीं आएगा। मेरे हिसाब से तो इसका target अभी आ जाना चाहिए। 94 आ गया इसका। चलिए देखते हैं। अभी टाइम की बात करूं तो सुबह सुबह के ना नौ बजकर अड़तालीस मिनट हुए हैं अभी। देखिए ऑर्डर जो है ओपन हो गया है इसका, ऑटोमेटिकली GTT Order से जो है ना इसमें आ गया है ये ओपन ऑर्डर में, ठीक है। क्योंकि इसका ना लगभग रेट जो है वो मैंने जो रेट लगाया था ना 94.10, तो वो ऑटोमेटिकली प्राइस जो है 94.10 के आसपास जैसी आएगा ना या ओपन कर देगा, लेकिन अभी ना एग्जीक्यूट नहीं हुआ ये। तो आप देखेंगे तीन बजे के बाद देखते हैं इसको कि हमने 219 क्वांटिटी इसकी बाय करके रखी हुई है और मेरा target जो है मैंने तीन परसेंट के आसपास का target इसमें लगा के रख दिया है। सिर्फ इसलिए लगाया तीन परसेंट का target, नॉर्मली मैं पाँच परसेंट का target लगाता हूँ। तो देखते हैं तीन परसेंट का target आपको दिखाने के लिए कि इसमें हिट होता है या नहीं होता, ठीक है। तो तीन बजे के बाद देखेंगे, अभी मैं इसको बंद कर देता हूँ।
A few moments later.
दोस्तों अब अब टाइम हुआ है तीन बजकर पैंतालीस मिनट और मार्केट जो है वो बंद हो चुकी है। और देखिए हमारा जो है ऑन मोबाइल का जो है target हिट हो गया था, फोर पॉइंट वन जीरो इसका प्राइस जो है इस पर हमारा target हिट हो गया था। और उसके बाद स्टॉक जो है ना नीचे गिर के सॉरी 90.48 आ गया है, ठीक है। तो मैं ऑर्डर बुक में भी एक बार देख लेता हूँ, एग्जीक्यूटेड ऑर्डर जिसमें शो कर रहा है, जीटीटी इसमें हम देख लेते हैं कि ये हट गया या नहीं हटा। तो देखिए जीटीटी में नीचे अगर आप देखोगे ना ऑन मोबाइल जो है वो ग्रे कलर का हो गया है और 219 क्वांटिटी जो है इसकी ट्रिक्ड दिखा रहा है इसमें, ठीक है। और इसमें देखिए ऑन मोबाइल जो है अब इसमें लिस्ट में नहीं है, इसका मतलब जो हमने stop loss लगाया था वो ऑटोमेटिकली इसमें कैंसिल हो गया है। और यहाँ पे एग्जीक्यूटेड ऑर्डर में आप देख लेते हो दस बजकर छियालीस मिनट पे हमारा जो है ये सेल हो गया था ऑन मोबाइल, 94.10 इसका प्राइस था। और तीन बजे के आसपास जो है हमने स्कैनर दोबारा चलाया था, उसमें लगभग ये स्टॉक आए थे कोहिनूर और रिलायंस इंफ्रा और एक डेंगी करके आया था जो आठ नौ रुपये का स्टॉक है। तो मेरे पास जो फंड में मेरे पास बैलेंस बचा था ना, एक स्टॉक मैंने बेचा आज, उसका फंड जो रिलीज़ हुआ उससे मैंने दो स्टॉक जो है इसमें बाय कर लिए हैं। आए तो इसमें पाँच या छः स्टॉक थे, लेकिन मैं दो ही कर पाया उसमें।
तो अब इसका रिजल्ट देखेंगे कि कल या परसों जो है हमारा इसमें जो है target हिट होगा या नहीं होगा, और इसमें भी मैं GTT Order लगा के छोड़ दूंगा, ठीक है। आप अगर कुछ और काम करते हो ना तो आपके लिए स्ट्रेटजी बहुत अच्छी है, आपको इसमें स्क्रीन में टाइम नहीं देना पड़ेगा। और दोस्तों कुछ अगर आप देखोगे ना, मैंने कुछ ऑप्शन ट्रेडिंग के भी ना यहाँ पे जो है ट्रेड डाले हुए हैं बैंक nifty के, और इसका जो अभी आप देखोगे 5700 में से 700 अगर लेस कर दोगे ऑन मोबाइल का तो लगभग 5000 के करीब जो है इसमें प्रॉफिट चल रहा है अभी। और ये स्ट्रेटेजी जो है ना मेरे को तो बहुत सही लगती है, इसमें मेरा रिस्क जो है बहुत कम रहता है। और अगर आप चाहते हो ना मैं ऑप्शन ट्रेडिंग से रिलेटेड भी कोई स्ट्रेटेजी शेयर करूँ आपके साथ, तो आप कुछ नहीं करना, कमेंट बॉक्स में ना सिर्फ लिख देना ऑप्शन ट्रेडिंग, बस। कोशिश करूंगा एक ऐसी स्ट्रेटेजी आपके साथ शेयर करूंगा जो मैं खुद भी करता हूं और उसमें रिस्क जो है बिल्कुल ना के बराबर होता है, ठीक है। तो चलिए आज के वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे, तब तक के लिए take care, good bye, thank you.